नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी रोजगार पंजीयन मेला के लिए किस तरीके से आपको रजिस्ट्रेशन करना है, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से। दोस्तों इसमें रजिस्ट्रेशन करने से क्या फ़ायदा है, जब भी दोस्तों कोई संविदा के बेस पर वैकेंसी निकलती है तो वो इसी पोर्टल के माध्यम से उसका रजिस्ट्रेशन होता है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं यूपी बस कंडक्टर की अभी वैकेंसी रिसेंट में निकली हुई थी, वो इसी के माध्यम से उसके रजिस्ट्रेशन हुए थे। तो ये सभी कैंडिडेट्स के लिए रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। तो दोस्तों किस तरीके से आपको यूपी UP Sevayojan के पोर्टल से इसमें रजिस्ट्रेशन करना है, हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो में एंड तक। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए, आप वीडियो मिस ना कर पाएँ। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको इसके ऑफिशियल पोर्टल पर आना है, sewayojan dot U P dot N I C dot in. इस पर आ जाने के बाद आपको यहाँ पर नीचे की साइड स्क्रॉल करना है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा जॉब सीकर का, आपको इसी ऑप्शन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इस पर जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर नीचे की साइड स्क्रॉल करना है। अगर आपने इसमें पहले से रजिस्ट्रेशन कर, कर रखा है तो दोस्तों आपको यहाँ पर अपना registration user ID and password डाल के इसमें लॉगिन करना होगा। अगर आप इसमें पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शन एक दिख रहा है न्यू यूजर साइन अप, आपको इसी पर एक बार क्लिक कर देना है। इस पर जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। आप देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने जो भी हाई स्कूल की मार्कशीट पर नाम है वो नाम आपको यहाँ पर डालना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है और यहाँ से यूजर आईडी में आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको अपना पासवर्ड बनाना है। पासवर्ड कुछ इस तरीके से बनाना है जैसा यहाँ पर सैंपल लिखा हुआ है। पहले आपका लेटर में आपको अपना नाम डालना है, पहले कैपिटल लेटर, फिर आपका पूरा नाम स्मॉल लेटर में डाल देना है, फिर आप इस तरीके से स्पेशल कैरेक्टर देंगे, फिर एक दो तीन जो भी डालना चाहें वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। वही पासवर्ड आपको कंफर्म पासवर्ड में डालना है और ये कैप्चा कोड इस बॉक्स में डालने के बाद आपको सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट कर देंगे आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी डालकर जैसे आप वेरीफाई करेंगे आप यहाँ पर रजिस्टर हो जाएंगे हो जाएंगे। जैसे आप वेरीफाई करेंगे आप यहाँ पर रजिस्टर हो जाएंगे। आप दोस्तों आपको यहाँ पर बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपने जो यूजर आईडी में मोबाइल नंबर दिया था वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डालना है और जो आपने जो पासवर्ड बनाया है वो पासवर्ड आपको यहाँ पर डालना है और ये कैप्चा कोड इस बॉक्स में डालने के बाद आपको सबमिट करना होगा। तो चलिए हम यहाँ से अपना यूजर आईडी एंड पासवर्ड डाल के सबमिट करते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे आप यूजर आईडी एंड पासवर्ड डाल के इसमें लॉगिन करेंगे आपके सामने यहाँ पर इस तरह का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर नौ स्टेप में अपना अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, पहले आपका व्यक्तिगत, फिर आपका संपर्क, फिर शारीरिक, शैक्षिक, भाषा, कौशल, अनुभव, वरीयता और घोषणा। ये नौ स्टेप में अपनी डिटेल को फिल करना है। ये डिटेल को फिल करने के लिए आपको यहाँ पर देखिए प्रोफाइल प्रविष्ट करें, आपको इस पर क्लिक करना है।
इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर आपकी प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। इसमें किस तरीके से आपको प्रोफाइल में अपनी सारी डिटेल को फिल करना है, हमने हमने यहाँ पर एक यूजर आईडी को खोल रखा है जिससे आपको समझने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो वीडियो को बिना स्किप किए एकदम शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यान से देखते रहिए, आप बहुत आसान तरीके से सीख जाएंगे किस तरीके से आपको यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन को फिल करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर पूछ रहा है क्या आप पूर्व से पंजीकृत हैं, अगर इसमें पहले से पंजीकृत हैं तो आपको यस करना है, वरना आपको नो कर देना है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पर अपना पूरा पहला नाम डालना है, फिर आपको यहाँ पर अंतिम नाम डालना है और नीचे की साइड स्क्रॉल करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना नाम हिंदी में डालना है। यहाँ पर दोस्तों आपको सिलेक्ट करना है आप मेल हैं या फीमेल। यहाँ से आपको वैवाहिक स्थिति को सिलेक्ट करना है, आप मैरिड हैं या अनमैरिड। यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी जन्मतिथि को डालना है। यहाँ पर आपको अपने पिता का नाम डालना है और नीचे की साइड इस तरीके से स्क्रॉल करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपने पिता का नाम हिंदी में डालना होगा। देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी माता का नाम डालना है। यहाँ पर आप, आपको अपनी माता का नाम, यहाँ पर आपको अपना धर्म सेलेक्ट करना है, आप जो भी हैं। यहाँ से दोस्तों आपको अपना वर्ग सेलेक्ट करना है, आप जनरल हैं, ओबीसी हैं, एससी हैं, एसटी हैं, जो भी हैं वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको अपना जाति प्रमाण पत्र का क्रमांक डालना है और यहाँ पर देख पूछ रहा है क्या क्षैतिज आरक्षण श्रेणी में से, जैसे मान लीजिए आप कोई खिलाड़ी हैं, भूतपूर्व सैनिक हैं, स्वतंत्र संग्रामी सेनानी हैं, विकलांग हैं, महिलाजन हैं, जो भी हैं वो आपको यहाँ पर टिक लगाना है। अगर नहीं है तो आपको इसे अनटिक रहने देना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना जिला सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपका कार्यालय का नाम आ जाएगा। यहाँ पर पहचान के लिए आपको अपना आधार कार्ड सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड का नंबर डाल देना है। यहाँ पर पूछ रहा है क्या आप विदेश में काम करने के इच्छुक हैं, अगर हैं तो ऐसा करना है, वरना आपको नो कर देना, कर देना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको अपना एक फ़ोटो अपलोड करना है। फ़ोटो आपका 20 के बी से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए और फोटो अपलोड करने के बाद आपको सुरक्षित करने वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना। जैसे आप सुरक्षित कर देंगे यहाँ पर ये आपकी प्रोफाइल सेव हो जाएगी। अब दूसरे नंबर पर आपको यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको अपने संपर्क की विवरण को देना होगा। तो चलिए हम यहाँ से दूसरा वाला ऑप्शन खोल के दिखाते हैं। अब देखिए दोस्तों आपके यहाँ पर दूसरे वाले नंबर में आपको सबसे पहले आपको अपने राज्य सेलेक्ट करना है, फिर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, फिर आपको यहाँ पर अपनी तहसील सेलेक्ट करनी है, फिर आपको यहाँ पर अपना विकास खंड को सिलेक्ट करना है, फिर दोस्तों आपको अपनी ग्राम पंचायत को सेलेक्ट करना है, फिर आपको यहाँ पर अपना पिन कोड डालना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको अपने पत्र व्यवहार का पता में आपका जो भी आधार कार्ड पर एड्रेस पड़ा है वो एड्रेस आपको यहाँ पर डाल देना है। क्या आपका स्थायी पता और ये दोनों पता सेम है तो आपको यहाँ पर हाँ कर देना है और आपको सुरक्षित करने वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे आप सुरक्षित करेंगे यहाँ पर देखिए दोस्तों आपके सामने ये भी डाटा सेव हो जाएगा, आपको ओके कर देना है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर अपने शारीरिक का विवरण देना है, यानी कि आपको अपने शरीर के बारे में, आपकी हाइट कितनी है वो आपको यहाँ पर हाइट देनी है, आपका वजन कितना है वो आपको यहाँ पर वजन देना है, आपका ब्लड ग्रुप क्या है अगर पता है तो आपको देना है, वरना आपको ऐसा ही रहना देना है। आपकी दृष्टि सामान्य है जो भी है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है। जैसे दोस्तों आप चश्मा लगाते हैं या सामान्य है, है तो ऐसा करना है, इस तरीके से आपको सेलेक्ट कर लेना है।
क्या क्या आप विकलांगजन हैं? अगर हैं तो यस करना है, वरना आपको नो कर देना है और आपको सुरक्षित करने वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों ये भी डिटेल सेव हो चुकी है, आपको ओके कर देना है। अब इसी तरीके से आपको यहाँ पर शैक्षिक वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। इस पर जैसे क्लिक करेंगे आपके यहाँ पर शैक्षिक से संबंधित इन्फॉर्मेशन को आपको फिल करना है। जैसे high school, inter, BA, BSc जो भी है वो आपको यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको शैक्षिक से संबंधित यहाँ पर जानकारी देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आपको high school, inter, BA, BSc, computer जिसकी भी जानकारी यहाँ पर फिल करना चाहें उसकी जानकारी को आपको यहाँ पर फिल करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर हाई स्कूल को सिलेक्ट कर लेना है। आप यहाँ पर देखिए इंटर, डिप्लोमा, स्नातक जो भी आप ऐड करना चाहें सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। जैसे दोस्तों हमने यहाँ पर नीचे की साइड आपको स्क्रॉल करके दिखा देते हैं। देखिए दोस्तों जैसे हमने यहाँ पर हाई स्कूल एंड इंटर की डिटेल को फिल किया है, इसी तरीके से आपको यहाँ पर फिल कर देना है। ये डिटेल फिल कर देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी भाषा का चयन करना है। आपको भाषा वाले सेक्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे आप भाषा वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए आपकी भाषा से रिलेटेड जानकारी को फिल करना होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी भाषा का चयन करना है। आपकी हिंदी है, इंग्लिश है, जो भी है वो आपको यहाँ पर अपनी भाषा का चूज भाषा को चूज कर लेना है। जैसे हम यहाँ से हिंदी को चूज कर लेते हैं। अब यहाँ पर यहाँ पर दोस्तों आपको टिक लगाना है, क्या आपको बोलना आता है, लिखना आता है, पढ़ना आता है, प्रवाह करना आता है, इन सब पर आपको इस तरीके से टिक टिक लगा देना है। इस तरीके से टिक लगाने के बाद आपको यहाँ पर देखिए सुरक्षित करने वा, करने वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे आप सुरक्षित करने वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए आपकी भाषा यहाँ पर सुरक्षित हो चुकी है। अब आपको यहाँ पर अपने कौशल वाले सेक्शन पर एक बार क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों पूछ रहा है क्या आपने कोई व्यावसायिक प्रशिक्षण या तकनीकी कौशल हासिल किया है? अगर किया है तो हाँ करना है, उसकी डिटेल को डालना है। अगर नहीं किया है तो आपको नहीं पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ से कार्य अनुभव के वाले सेक्शन पर एक बार क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों पूछ रहा है क्या क्या आपको कोई कार्य करने का अनुभव है? अगर है तो ऐसा करना है, उसकी डिटेल को डालना है, किस तरीके का अनुभव है। अगर नहीं है तो आपको नहीं पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखिए वरीयता वाले सेक्शन पर एक बार क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन कोड देना होगा। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको क्षेत्र सेलेक्ट करना है, आप किस क्षेत्र में किस क्षेत्र में आप नौकरी करना चाहते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए क्षेत्र सेलेक्ट कर लेना है, केंद्र सरकार, राज्य सरकार, राज्य सर, राज्य सार्वजनिक क्षेत्र, स्थायी, प्राइवेट, जिसमें भी आप नौकरी करना चाहते हैं उसी से रिलेटेड आपको यहाँ पर फिल कर देना है। अगर आप समस्त में नौकरी करना चाहते हैं तो दोस्तों आपको समस्त सिलेक्ट कर लेना है। क्या आप पार्ट टाइम नौकरी में रुचि रखते हैं? अगर रखते हैं तो ऐसा करना है, वरना आपको नहीं कर देना है। यहाँ पर पूछ रहा है क्या किस किस टाइप की आप नौकरी करना चाहते हैं, बीस से तीस हज़ार, दस से बीस हज़ार, पंद्रह से बीस हज़ार, जिससे में आप रुचि रखते हैं, जैसे यहाँ पर दी गई हैं। यहाँ से हमने बीस से तीस हज़ार सेलेक्ट कर दिया है। इसी तरीके से आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। आप जितनी भी हाई नौकरी में रुचि रखते हैं उतनी हाई यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन को मांगा जाता है। यहाँ से पूछ रहा है क्या आप जिले से बाहर नौकरी करने के लिए इच्छुक हैं? अगर हैं तो ऐसा करना है, वरना आपको नो कर देना है। और यहाँ पे पूछ रहा है इच्छित स्थान, आप किस स्थान पर नौकरी करना चाहते हैं, अपने प्रदेश में या अपने प्रदेश से बाहर। और यहाँ पर सेलेक्ट इस तरीके से करने के बाद आपको सुरक्षित करने वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
दोस्तों जैसे आप सुरक्षित करें वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए दोस्तों आपकी डाटा यहाँ पर सेव हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर देखिए दोस्तों घोषणा वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर दोस्तों आपके सामने पूरा फॉर्म खुल के आ जाएगा। इस फॉर्म को आप अच्छे से चेक करेंगे। अगर आपके फॉर्म में सब कुछ अगर सही लगता है, अगर आपको कुछ नहीं मिस्टेक कुछ नहीं लगती है, तो आप यहाँ पर सुरक्षित करें वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको अपने डाटा को सेव कर देना है। यहाँ पर देखिए सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। आप इसकी प्रिंट लेना चाहें तो दोस्तों आपको यहाँ से देखिए प्रोफाइल प्रिंट करें, इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपकी यहाँ पर प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। आप इस प्रोफाइल को आप प्रिंट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरीके से आपका Sevayojan पोर्टल में रजिस्ट्रेशन हो चुका है। आप इसे प्रिंट करके आप अपने फ़ोन की एली में सेव कर सकते हैं। अब दोस्तों इसमें बताते हैं कि दोस्तों नौकरी के लिए किस तरीके से आवेदन किया जाता है। दोस्तों सिर्फ एक क्लिक में इसमें नौकरी के लिए आवेदन हो जाता है। तो नौकरी के आवेदन के लिए आप यहाँ पर देखिए समस्त नौकरी के लिए आवेदन करें, इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए दोस्तों नौकरी जो भी लेटेस्ट में चलती होंगी उन सब की जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। दोस्तों जैसे आप समस्त नौकरी के लिए आवेदन वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे, आप नीचे की साइड स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर नीचे की साइड आपको बहुत सारी नौकरी नौकरी दिखेंगी। यहाँ पर वैकेंसी यहाँ पर चलती रहती है। यहाँ पर अभी सर्वर की वजह से शो नहीं कर रहा है। आप, आपको यहाँ पर बहुत सारी वैकेंसी देखने को मिलेंगी और वहीं पर आपको आवेदन करने वाला सेक्शन देखने को मिलेगा। जैसे आप आवेदन करने वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे, आप नौकरी के लिए बहुत आसान तरीके से आवेदन कर पाएंगे। जैसे आप आवेदन कर देंगे, यहाँ पर आप, आपका आवेदन सक्सेसफुली। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।